हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका टारगेट फॉर IQ में। देखिए दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कुंभ मेला 2019। प्री और मेंस दोनों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। UP PCS और UP PCS जे आने वाला और UP APO मेंस के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कुंभ मेला 2019। तो चलिए डिस्कस करते हैं। और वनडे एग्जाम, रेलवे और सभी अन्य एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो प्रीलिम्स के हिसाब से क्वेश्चन लगेंगे वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा यहाँ पर, तो प्लीज़ इसे नोट कर लें और अच्छे तरीके से इसको नोट कर लें। इसकी पीडीएफ आपको चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं और वहाँ से ले भी सकते हैं। प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार लाइक करें, साथ में चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँचता रहे, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों को भी शेयर करें। अब बात कर लेते हैं आयोजन, कुंभ मेला 2019 का जो आयोजन हुआ था वो प्रयागराज में हुआ है। प्रयागराज गंगा, यमुना और सरस्वती के संगम को बोलते हैं। और कब से कब हुआ? 15 जनवरी से 4 मार्च तक। ये डेट याद करके रखेंगे, पंद्रह फरवरी से पंद्रह जनवरी से 4 मार्च तक, ठीक है। और इसका जो लोगो था, लोगो में क्या लिखा था, वो था सर्वसिद्धिप्रद कुंभ। इसका जो लोगो था, लोगो में लिखा था इसके सर्वसिद्धिप्रद कुंभ, ये चीज़ याद रखेंगे। टैगलाइन लिखेंगे, चलो कुंभ चलो चलो कुंभ चलो, यानी चलो इसमें 4 बार आ रहा है, ये भी याद रखेंगे, 1 2 3 4 बार, और कुंभ 2 बार, ये चीज़ जरूर याद रखेंगे, ऑप्शन से आप कंफ्यूजन हो सकते हैं। इसके बाद है यूनेस्को द्वारा 2017 में अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर का दर्जा, जब सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं उस दिन मकर संक्रांति से शुरू हुआ। यूनेस्को ने 2017 में इसको धरोहर का दर्जा दिया था, अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर संस्कृति का दर्जा इसको दिया था, ठीक है। और ये कब मनाते हैं इसको? जब मकर संक्रांति से ये शुरू होता है, जब मकर रेखा पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं, ठीक है। इसके लिए यूपी सरकार ने 4200 करोड़ रुपए का बजट अनुमानित किया था, ठीक है। इसका अन्य नाम अर्धकुंभ है। असल में देखिएगा, जो अर्धकुंभ है उसे कुंभ नाम दे दिया गया है और जो पूरा कुंभ होता है उसे महाकुंभ के नाम की संज्ञा दे दी गई है। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें। अर्धकुंभ था ये, अर्धकुंभ को ही कुंभ मेला कह दिया गया और जो पूरा कुंभ होता है उसे अब महाकुंभ कहा जाएगा, क्योंकि जनसंख्या ज़्यादा बड़ी तादाद में आती थी। अभी पूरी बात डिस्कस कर रहे हैं कि हम लगभग कितने लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट या लोगों ने इसमें डुबकी लगाई, ठीक है। इसके लिए रेल कुंभ सेवा मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया एक भारतीय रेलवे द्वारा। और कुंभ के इतिहास में सबसे बड़ा शाही स्नान पंद्रह पाँच करोड़ श्रद्धालु ने मौनी अमावस्या को संगम में डुबकी लगाई। मीन्स जब मौनी अमावस्या थी उस दिन 5 करोड़ लोगों ने इसके अंदर डुबकी लगाई गंगा संगम पर शाही स्नान में, जो अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है। ठीक है, ये चीज़ आप लोग याद रखेंगे। फिर नेक्स्ट हम बात कर लेने कुंभ में संचालित होने वाले 500 शटल बसों का एक साथ संचालन वर्तमान राज्य सरकार यानी उत्तर प्रदेश सरकार ने अर्धकुंभ को कुंभ का दर्जा देने की घोषणा की। मैं आप लोगों को बता चुका था कि अर्धकुंभ को कुंभ का दर्जा दे दिया था क्योंकि ज़्यादा श्रद्धालु आने की आशंका थी और इसी को देखते हुए ये कुंभ का दर्जा इसको दिया गया अर्धकुंभ को। और 2025 में कुंभ की जगह होगा महाकुंभ नाम देने के बाद सरकार ने कहा, ये भी इसी बार से हुआ है, तो 2025 में होगा महाकुंभ, ये आप लोग याद रखेंगे। पहली बार पेंट माई सिटी के माध्यम से संगम पर जाने वाले प्रत्येक मार्ग को सड़कों की पेंटिंग की गई थी, मतलब सड़कों पर प्रयागराज में पेंटिंग की गई थी और उस पेंटिंग का माध्यम नाम दिया था इन्होंने पेंट माई सिटी। कुंभ मेले का आयोजन कहाँ कहाँ पर होता है ये देख लेते हैं हम लोग। कुंभ मेले का आयोजन प्रयागराज यानी प्रयाग में होता है, गंगा यमुना सरस्वती यानी त्रिवेणी संगम भी बोलते हैं इसको। हरिद्वार में होता है गंगा नदी उत्तराखंड में, उज्जैन शिप्रा नदी मध्य प्रदेश में, नासिक गोदावरी नदी महाराष्ट्र में। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इनको नोट कर लें। एक एक क्वेश्चन हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के लिए बनता है प्रीलिम्स में, ठीक है। तो आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसको लाइक कर लें, साथ में चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। वर्णित स्थानों में बारह वर्षों के बाद ही महापर्व का आयोजन होता है, मीन्स कहा जाता है महाकुंभ बारह वर्ष के बाद ही आयोजित होता है और प्रत्येक अर्धकुंभ छः वर्ष के बाद आयोजित होता है। ये चीज़ आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। तो अब महाकुंभ जो होगा वो होगा 2025 में, ये चीज़ याद रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट है। और लगभग इसमें 22 करोड़ लोगों ने, 22 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने डुबकी लगाई, जो अपने आप में एक विश्व रिकॉर्ड बना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा था और लगभग बयालीस सौ करोड़ रुपए इसमें अनुमानित राशि बजट में पेश की गई है, खर्चा है, ठीक है। यहाँ पर विदेशों से, भारत के तमाम राज्यों और हिस्सों से लोग अपने पूर्वजों और खुद यहाँ पर डुबकी लगाने आते हैं और संगम में डुबकी लगाने आते हैं, ठीक है। तो ये था महाकुंभ के बारे में जो मैंने आप लोगों को इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दिए। अब इसी को आप मेंस में अच्छी तरीके से लिख सकते हैं। टैगलाइन, टैग लोगो क्या है, आयोजन कहाँ हुआ, क्या से हुआ, यूनेस्को ने क्या बोला, तो ये सारी चीज़ें आप लोग इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके याद हैं तो आप आराम से इजीली लिख सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, साथ में चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। और इसकी पीडीएफ चाहिए तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे दूंगा। Thank you, मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में।